देश में सोलहवें RASHTRAPATI CHUNAV की तैयारी अंतिम चरण में है। छत्तीसगढ़ के सहायक रिटर्निंग अधिकारी दिनेश त्रिवेदी और उप मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी विनय कुमार अग्रवाल मतपेटी, मतपत्र और अन्य सामान लेकर कल देर शाम नियमित विमान से रायपुर पहुँचे। माना स्थित स्वामी विवेकानंद विमानतल पर कड़ी सुरक्षा के बीच इन्हें विमान से उतारकर छत्तीसगढ़ विधानसभा स्थित स्ट्रांग रूम पहुँचाया गया। इस सामग्री में वो विशेष स्याही वाला पेन भी है जिससे मतदान होना है। सहायक रिटर्निंग अधिकारी दिनेश त्रिवेदी ने बताया कि 18 जुलाई को मतपेटी की सील खोली जाएगी।
जिस दिन मतदान होगा उस दिन उस मतपेटी को निकालकर और मतदान के लिए उसमें उपयोग में लाया जाएगा। और 18 तारीख को ही रात को इंडिगो की फ्लाइट से दिल्ली के लिए वापस ले जाया जाएगा और राज्यसभा सचिवालय में इसको जमा किया जाएगा।
अधिकारियों द्वारा नई दिल्ली में मतदान सामग्री प्राप्त करने से लेकर इसके रायपुर पहुँचने, स्ट्रांग रूम में रखने और उसे सील बंद करने तक की पूरी प्रक्रिया की वीडियोग्राफी कराई गई है। RASHTRAPATI CHUNAV के लिए छत्तीसगढ़ में विधानसभा भवन परिसर में मतदान केंद्र स्थापित किया गया है, जहाँ राज्य के 90 विधानसभा सदस्यों के लिए मतदान की व्यवस्था की गई है। भारत निर्वाचन आयोग के विशेष अनुमोदन से अन्य राज्यों के निर्वाचक भी इस मतदान केंद्र में अपना मत डाल सकते हैं। मतों की गिनती 21 जुलाई को नई दिल्ली में की जाएगी।